कि फाइनली पहुछो मैं एक 15 लिटर का न्यू मोडल का डीजी मोडल गीजर जो अपना रेकोल्ड का आया है वो फिटिंग करने का है तो मैं आप लोग को दिखाता हूं कि डीजी डिस्प्ले मोडल का जो है उसका फिटिंग कैसा करते हैं और किस तरह से आप फिट कर अबने लिए ब्य्क्त अफिटिंग कोषचे का !」 मैं और की मिलते हैं यह है जो इंगों ईजी वे कि गीजर डीखाता हूं मैं आपको कैसा फिटिंग करने का यह तो आ इसका ब्रैकेट है यह उपर फिट होता है ।ा Hoje एक समय को दिवाल पर मार्किंग करके फिट कर देंगे, ऐसा ही, तो मैं फिल हाल अभी मार्किंग कर रहा हूँ, ब्रेकेट को रखके, फिटिंग करने के लिए वो ब्रेकेट लगा हुआ है, इस ब्रेकेट में इसका हुक रहता है, यह हुक को प्रोपर तरीके से फोल्ड कर देंगे, अब यह हमारा गीजर उस हुक में होल्ड हो चुका है, अब इसका सिफ्टिवर लगाने का है, अच्छी तरीके से इनलेट में टेफलोन टेप लगा लेते हैं, यह हमारा टेप लग चुका है, अब यह सिफ्टिवर, यह मल्टि फंक्शन वाल लगा देंगे, प्रोपर टाइट हो चुका है, अब यह आउटलेट का कनेक्शन करेंगे, ठीक है, तब तक फैनल कर लेते हैं, अब इनका प्लम्मिंग का काम बाकि है, प्लम्मिंग का काम प्लम्मर करेगा, दूमेड में इ कि अब बाद हैं, उत को अपल के त बाद हैं, अब उल वा हैं, झालला केच्ट का, प्लम में – घद जिद अ, झालला कोई हो भच माल खालोगो शलोग हैं, kokाई हैं ह। कर भोर स ждंगी और आए में आ इकना हाँ कि फाइनल हो गया है अब इसका पाइप चलू कर देपानी कि इसका टाइमर कैसा सेट करने का टंपरेचर कैसा सेट करने का और कितना टंपरेचर आप सकते हैं वो सब मैं बताऊंगा तो फिलहाल इसका अगर आपको टंपरेचर सेट करना है तो सेट करके लिखा हुआ है इसके ओपर आप ऐसा प्रेस करेंगे तो टंपरेचर आ जाएगा 51 भी दिखा रहा है इसको टच करेंगे तो टंपरेचर बढ़ेगा ठीक है फिर छोड़ देंगे वह अपने आप उसमें टंपरेचर सेट हो जाएगा और अगर दोस्तों आपको टाइमार सेट करने का है जैसा आपको 10-15 मिनट का टाइम सेट करने का है तो उस हिसाब से आप यहां पर आफ का एक लोगों दिया हुआ है जो घड़ी के जैसा है इसको उपर आपका आजाएगा अब टाइमर आएगा फिर सेट के उपर जाने का एक दो तीन चार इस तरह से आप अपना टाइम सेट कर सकते यह नब्बे मिनट तक जाता है उससे फिर से कम हो जाता है फिर 15-30 पर आपन रख देंगे छोड़ देंगे वह आप्टोमेटिक सेट हो जाएगा तो दोस्तों उमीद करता हूँ आप लोग को मेरा ये वीडियो डेमो का और इंस्टोलेशन का अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा और आप खुद से अच्छी तरीके से इसका डेमो ले सकते दे सकते और फिटिंग भी कर सकते हैं अगर आप लोग को कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो हमारे वीडियो में कमेंट के जरिये आप मेरे को कुछ भी कमेंट में लिख सकते हैं बेज सकते हैं और अपना सुझाओ दे सकते हैं तो मिलते हैं फिर से अलग नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए बाए